Halo Friends, कैसे हैं आप लोग। फ्रेंड्स, इंग्लिश स्पीकिंग full course की एक और वीडियो में हम आपका स्वागत करते हैं। तो इस बार की वीडियो में हम आपको सिखाने जा रहे हैं future continuous, present continuous, past continuous आप लोग सीख चुके हैं और आपने देखा था कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का भी एक फॉर्मूला था और पास्ट कंटिन्यूअस का भी एक फॉर्मूला था, और इस बार करने जा रहे हैं हम future continuous. तो इसका भी फॉर्मूला होगा। इसका फॉर्मूला कहाँ से आएगा? जैसे कि मैं आपको बार बार बता चुका हूँ कि जो प्रेजेंट के चार फॉर्मूले आते हैं वही चार फॉर्मूले पास्ट भी बना देते हैं, वही चार फॉर्मूले फ्यूचर भी बना देते हैं। जब हम बात कर रहे हैं future continuous की, तो कंटिन्यूअस वाला फॉर्मूला याद कीजिए आप प्रेजेंट का, तो वहाँ पे था सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब के तौर पे is, M, R में से कोई एक, प्लस मेन वर्ब के तौर पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING plus object. सो जैसे कि मैंने आपको कई बार बताया है कि कोई भी वर्ब फ्यूचर नहीं होती है, उसमें विल या शैल लगा करके उसे फ्यूचर बनाया जाता है, तो पूरी सेंटेंस फ्यूचर बन जाती है अगर हेल्पिंग वर्ब हम विल या शैल लगा देते हैं तो। सो future continuous का फॉर्मूला बनाने के लिए मैंने इशारा कर दिया है कि हेल्पिंग वर्ब will शैल लगेगी, लेकिन एक वर्ड होता है जिस पर future continuous सेंटेंस की एंडिंग होती है। सो एंडिंग होती है रहा होगा पे, तो रहा के लिए ING लगा देते हैं आप। इस होगा के लिए क्या करेंगे भाई? होगा यानी होना प्लस गा गी गे। इस होना के लिए हम जानते हैं कि इसकी इंग्लिश बी होती है। सो बी प्लस will या शैल में से एक लगाएंगे तो होगा का मीनिंग बन जाएगा। तो होगा का मीनिंग बनाने के लिए बी प्लस will शैल करना पड़ेगा, लेकिन चूंकि हम जानते हैं सब्जेक्ट के बाद ही फॉरन हेल्पिंग वर्ब चाहिए, तो सब्जेक्ट के बाद पहले विल या शैल आ जाएगा, उसके बाद बी आएगा। सो will शैल को हम पहले रखेंगे। सो अगर हम सेंटेंस का ट्रांसलेशन करते हैं कि राहुल क्रिकेट खेल रहा होगा, तो फॉर्मूला दे रखा है कि उसमें आपको चाहिए सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर विल शैल में से एक चाहिए हेल्पिंग वर्ब के तौर पर, प्लस बी लगाएंगे secondary helping verb, plus main verb के तौर पर V1 के साथ ING plus object. सो इसी फॉर्मूले को फॉलो करके हम सैकड़ों, हज़ारों, लाखों सेंटेंसेस बना सकते हैं future continuous की। और फॉर्मूला कोई भी मुश्किल काम नहीं है, बस चार फॉर्मूले आपको दिमाग में बिठाना है, वो भी चार फॉर्मूले वही जो आपने प्रेजेंट में सीखे हैं, present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. वही पास्ट के सारे बना देंगे, वही फ्यूचर के सारे बना देंगे। और फ्यूचर में मैंने आपको बताया कि बस विल शैल लगाना पड़ता है और फॉर्मूले में माइनर सा चेंज आता है, छोटा सा चेंज आता है और पूरी सेंटेंस फ्यूचर बन जाती है। सो इस बार विल शैल लगाया हमने और सब्जेक्ट हमारा हुआ राहुल। सो राहुल लेते हैं, विल या शैल के ऑप्शन की तरफ जाते हैं तो राहुल के साथ विल लेना पड़ेगा। सो राहुल will, फिर बी चाहिए, होना का मीनिंग लगाएंगे, will shall तो लग गया है गा गी गे का मीनिंग देने के लिए, प्लस बी और लगा दिए तो होना प्लस गा गी गे होगा बन जाएगा। सो will be होगा, होगा बन गया जी will be करके। सो क्या होगा, खेल रहा, V1 plus ING, तो खेल रहा की English play plus ING, playing, Rahul will be playing, क्या क्या खेल रहा होगा, और क्या को बोलते हैं हम object, so object is cricket. Rahul क्या खेल रहा होगा भाई, क्रिकेट। ये रूट सेंटेंस बन गई है, रूट मीन्स जड़। सो रूट सेंटेंस मैं लिख देता हूँ, रूट सेंटेंस, रूट सेंटेंस जड़ हो गई है। जड़ क्यों कहा जाता है, क्योंकि बाकी की 5 सेंटेंसेस इसी में से निकल के आती हैं, इसी में से फूटती हैं, राइट। तो ये तना है, इस तने में से 5 शाखाएं और फूटेंगी, 5 सेंटेंसेस और फूट के निकलेंगी, तो पूरी 6 हो जाती हैं। 6 से ज़्यादा 7 नहीं हो सकती हैं और 5 भी नहीं रह सकती हैं, क्योंकि जोड़ों में चलता है, राइट। पहला और दूसरा मिलके एक जोड़ा बनाता है और इस जोड़े को हम बोलते हैं बेसिस या आधार। भाई बेसिस या आधार क्यों बोलते हैं, क्योंकि यही जोड़ा आगे की 2 सेंटेंसेस और बनाएगा और फिर यही जोड़ा आगे की 2 सेंटेंसेस और बनाएगा, इस तरह से 6 सेंटेंसेस हो जाएंगी। तो पहली सेंटेंस हमारी कंप्लीट हो चुकी है, Rahul will be playing cricket, Rahul cricket खेल रहा होगा। अब अगली सेंटेंस की तरफ जाते हैं, सेंटेंस नंबर 2, उसमें सिर्फ नहीं लगाना है हमें, और नहीं लगाने का रूल है कि हेल्पिंग वर्ब के फौरन बाद नॉट आना चाहिए। हर टेंस में मैंने आपको सिखाया है, helping verb plus not. So helping verb था विल और shall, so Rahul will plus not, Rahul will not, then be, then main verb V1 के साथ आएंगे, खेल रहा, खेल रहा की english प्लेइंग, क्या क्रिकेट, वो बाद में लगा देंगे। So Rahul will be playing क्या क्रिकेट, एब्सोल्युटली करेक्ट सेंटेंस है। सेंटेंस नंबर 1 हो गई, 2 हो गई। अब ये 2 सेंटेंसेस अगली 2 सेंटेंसेस बनाने के लिए जा रही हैं। सो पहले नंबर से बार बार बताया मैंने आपको कि पहले नंबर से तीसरे नंबर की सेंटेंस बनती है। एक छोटा सा बदलाव होता है। पहला पॉजिटिव सेंटेंस है, इस पॉजिटिव सेंटेंस को सवाल बनाने के लिए, कोई भी सवाल बनाने के लिए, चाहे वो क्या वाला सवाल हो जिसका जवाब हाँ या ना में आता है, या फिर क्वेश्चन वर्ड वाला सवाल हो, क्यों वाला, कहाँ वाला, किसी भी तरह का क्वेश्चन वर्ड लगा दीजिए आप। सबके लिए इंपॉर्टेंट ज़रूरी शर्त ये होती है कि जिस टेंस की भी आप बात कर रहे हैं उस टेंस की हेल्पिंग वर्ब आप सब्जेक्ट से पहले ले लें, तो सवाल बनाने की शर्त पूरी हो जाएगी। आप क्वेश्चन मार्क लगा सकते हैं, आपको राइट मिल गया। अगर हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले आपने नहीं ली है तो आपको कोई राइट नहीं है क्वेश्चन मार्क लगाने का, चाहे क्यों, कहाँ, कितने ही लगा रखे हों।
क्यों, कहाँ, कितने लगा लें आप, उनसे सवाल नहीं बनता english में। सवाल तभी बनता है जब हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले आती है। तो चलते हैं इस तीसरे नंबर की तरफ। क्या राहुल क्रिकेट खेल रहा होगा, सिर्फ क्या लगाया है और नंबर फर्स्ट वाली सेंटेंस है। इस क्या के बाद ये सेंटेंस यस नो वाली हो जाती है, यानी जिसका जवाब देना लाजमी हो जाता है हाँ या ना में, कुछ और जवाब नहीं दे सकते। सो क्या राहुल क्रिकेट खेल रहा होगा, या तो हाँ या ना। तो इस हाँ या ना को मैं यस नो करके यहाँ पे लिख देता हूँ और मैंने यहाँ पे लिख दिया है। यस नो वाला क्वेश्चन कहलाता है ये तीसरे नंबर का, और चौथे नंबर वाला भी यस नो वाला क्वेश्चन ही होता है। सो तीसरे नंबर की सेंटेंस, क्या राहुल क्रिकेट खेल रहा होगा, नंबर फर्स्ट से आएगी। राहुल विल क्या है हमने यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब के तौर पे, तो इस विल को हम पहले ले लेंगे। सो will Rahul, बाकी चीजें सारी एज it is जाएंगी। Will Rahul be playing cricket, will Rahul be playing cricket, और क्वेश्चन मार्क लगाने का हमें राइट मिल गया। लो जी क्वेश्चन हो गया, will Rahul be playing cricket, क्या राहुल क्रिकेट खेल रहा होगा। अब आते हैं नंबर 4 की तरफ। सो नंबर 4 कहां से आता है, 2 से आता है। सो 2 पे हम कर चुके हैं Rahul will not be playing cricket. अब यहाँ पे भी हम सवाल बना रहे हैं क्या वाला, यानी कि ऐसा सवाल जिसका जवाब हमें हाँ या ना में देना है, यस नो क्वेश्चन बन जाता है ये भी, राइट। सो इस यस नो क्वेश्चन बनाने के लिए भी हम हेल्पिंग वर्ब को पहले उठा लेंगे। सो हेल्पिंग वर्ब क्या हुआ यहाँ पे, राहुल विल है, इस विल को आप पहले ले लें तो विल राहुल हो जाएगा, विल राहुल, और उसके बाद will Rahul not be playing cricket, not be playing cricket, question mark, will Rahul not be playing cricket. फिर से एक और बात बता देना चाहता हूं कि नॉट से कभी भी कंफ्यूज मत होइए कि भैया नॉट कहाँ लगाना है। अरे भाई नॉट को तो आपको टच करना ही नहीं है, आपको तो सिर्फ हेल्पिंग वर्ब को टच करना है। सारा खेल हेल्पिंग वर्ब का है, नॉट का नहीं है। सो not को पहले लाने की ज़रूरत नहीं है, आपको नॉट वहीं रहने देना है जहां है, बस हेल्पिंग वर्ब उठा के लेकर के आए हैं आप। सो हेल्पिंग वर्ब जब यहाँ उठा लेंगे तो will Rahul not be playing cricket बन ही जाएगा, राइट। लॉजिकली जाना है तो पहली सेंटेंस से दूसरी बनी है लॉजिकल वे में, फिर दोनों से तीसरी चौथी बनी है लॉजिकल वे में, अब पांचवी और छठी बनेगी लॉजिकल वे में, राइट। कोई और तरीका नहीं है, बस इस logic को फॉलो करते रहें। Funda 1 to 6 with Parvez sir, right. Sentence number 5 की तरफ चलते हैं। राहुल क्रिकेट कहाँ खेल रहा होगा। सेंटेंस अगर आप इसकी असलियत देखेंगे तो असलियत hindi में वही है जो नंबर 1 पे थी, राहुल क्रिकेट खेल रहा होगा। बस ये कहाँ लगा है, इस कहाँ की english होती है वेयर। इस वेयर से ही सवाल नहीं बन जाएगा, इस वेयर के फौरन बाद हेल्पिंग वर्ब आने चाहिए, फिर सब्जेक्ट। मीन्स सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब हर हालत में चाहिए, जो हम कर चुके हैं नंबर 3 पे will Rahul, number 4 पे भी कर चुके हैं will Rahul. सो सवाल वही है असली में जो आप नंबर 3 पे और 4 पे बना चुके हैं। बस पांचवें नंबर के लिए आपको कहाँ की english वेयर उससे पहले लगा देनी है। अब कहाँ नहीं होता यहाँ पे, मान लो कोई और भी क्वेश्चन वर्ड होता, राहुल क्रिकेट क्यों खेल रहा है, तो क्यों की english वाई लगा दें आप। राहुल क्रिकेट किसके साथ खेल रहा होगा, राहुल क्रिकेट कैसे खेल रहा होगा, तो कैसे की english लगा दें आप। जो भी क्वेश्चन वर्ड ले रखा है वो आप लगा दें सबसे पहले, राइट, तीसरे से पहले। सो तीसरे में will Rahul be playing cricket. So कहाँ, where will Rahul be playing cricket, ये हो जाएगा पांचवें नंबर पे। सो वेयर सबसे पहले लिखना होगा हमने पांचवें नंबर पर, वेयर, फिर हेल्पिंग वर्ब जो तीसरे नंबर पे दे रखा है एज it is उतार देना है। Where will Rahul be playing cricket, where will Rahul be playing cricket, cricket, it is cricket, question mark. So where will Rahul be playing cricket, अगर आप वेयर को हटा देते हैं तो आप देखेंगे हूबहू वही चीज़ है जो आपने तीसरे नंबर पे की है, राइट। सो सवाल बनाने की शर्त वेयर नहीं है, सवाल बनाने की शर्त हेल्पिंग वर्ब है जो आपने सब्जेक्ट से पहले लिया है। ये विल जो आपने हेल्पिंग वर्ब सब सब्जेक्ट से पहले लिया है, ये शर्त है सवाल बनाने की। So will Rahul be playing cricket, ये तीसरे नंबर पे भी किया था, वेयर और लगा के where will Rahul be playing cricket, तो कहाँ वाला सवाल हो गया, राइट। तो इस सवाल को हम बोलते हैं क्वेश्चन वर्ड वाले सवाल। तो क्वेश्चन वर्ड की शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ यहाँ पे Q/W। So question word वाला सवाल है ये पांचवें नंबर का और छठे नंबर का। सो छठे नंबर पे आते हैं। छठा नंबर कहाँ से आएगा, चौथे नंबर से। सो चौथे नंबर पे हम बना चुके हैं पहले ही will Rahul not be playing cricket, क्या राहुल क्रिकेट नहीं खेल रहा होगा। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड लगा हुआ है क्यों, अब हमें इसे क्यों वाला सवाल बनाना है। तो इस क्यों की इंग्लिश आप इससे भी पहले रख दो जो चौथे नंबर पे दे रखा है, चौथे नंबर पे दे रखा है will Rahul not be playing cricket, बस ये क्यों की इंग्लिश जोड़ो। सो क्यों की इंग्लिश हुई वाई, फिर चौथे नंबर से शुरू कर दीजिए, why will Rahul not be playing cricket, question mark. और sentences सारी कंप्लीट हो जाती हैं फंडा 1x6 को फॉलो करते हुए। जी हाँ, लॉजिकल वे में हमने फॉलो किया फंडा 1x6 कि हेल्पिंग वर्ब का ट्रीटमेंट क्या होता है। आप अगर गौर करेंगे देखेंगे तो सारा ट्रीटमेंट हेल्पिंग वर्ब का ही है। Rahul will, Rahul will not, not भी लगाया है तो वो हेल्पिंग वर्ब के बाद में लगाया है। अब हम अगर सवाल बनाते हैं तो वो भी हेल्पिंग वर्ब से ही बनाते हैं, राइट। हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लाना है। कोई सा भी सवाल बनाए, चाहे चौथे नंबर का बनाते हैं तो उसमें भी हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले लेकर के आना है। पांचवें नंबर का बनाते हैं तो उसमें भी सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब चाहिए चाहिए। क्वेश्चन वर्ड तो अलग रहा, उसकी तो बात छोड़िए, वो तो नंबर 1 पे चाहिए चाहिए आपको, लेकिन हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले चाहिए। So question word plus helping verb plus subject, इस तरह से ये तीन चीज़ें बन जाती हैं। तो सिक्वेंशियली ये तीन चीज़ें दिमाग में रहनी चाहिए कि भैया पाँचवें नंबर पे question word plus helping verb plus subject चाहिए। सो यही चीज़ छठे नंबर पर रहनी चाहिए सीक्वेंस इसका दिमाग में कि भैया सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड चाहिए, फिर हेल्पिंग वर्ब चाहिए, फिर सब्जेक्ट चाहिए, राइट। यही शर्तें होती हैं सवाल बनाने की। तो इसमें भी हमने यही किया है कि हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले लिया है छठे नंबर पर और ये छठे नंबर वाला सवाल बनाने की शर्त पूरी कर देता है। तो 6 की 6 sentences कंप्लीट हो गई future continuous की। इतना ही काफ़ी नहीं है, वैसे आप सीख तो गए, पूरी इंजीनियरिंग सीख गए future continuous बनाने की। अब आपको क्या करना है, तो practice करना है। आप सैकड़ों, हज़ारों, लाखों sentences practice करें, ये आपके ऊपर है। जो लोग ज़्यादा practice करेंगे ज़्यादा सीखेंगे और जो लोग practice कम करेंगे कम सीखेंगे। सो अगर सीखने का शौक़ रखते हैं तो practice करने की आदत डाल लीजिए। सो practice करते रहें आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी की sentences से सेंटेंस ले सकते हैं आप। जैसे कल मैं जब तुम्हारे पास आऊँगा तो तुम क्या कर रहे होगे, क्या कर रहे होगे future continuous. तुम अगले साल भी इंग्लिश सीख रहे होगे, नहीं यार 11 बजे तो मैं सो रहा हूँगा, 2 साल बाद तुम कहाँ रह रहे होगे, वगैरह वगैरह, बहुत सारी sentences कर सकते हैं। So guys stay tuned, practice करते रहें। जी हाँ, न्यूज़पेपर भी पढ़ते रहें और हमारे सारे वीडियो लेक्चर्स देखते रहें। सो बहुत सारे लोग हमारी इस future continuous वाली वीडियो को पहली बार देख रहे होंगे, उनके लिए बहुत आसान हो जाएगा अगर वो लेक्चर नंबर 01 से सारी वीडियोस देखें तो। जी हाँ, हमने पूरा कोर्स सिक्वेंशियली डाला है और सीक्वेंस में ही हमारे वीडियोस जा रहे हैं और सीक्वेंस में ही हम लाइव क्लास लेते हैं जो कि हर संडे शाम 6 से 7 होती है। सो गाइज लाइव क्लास में जुड़े उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है आपको। एक तो हम एक दूसरे से रूबरू हो जाते हैं और आपकी प्रॉब्लम ऑन स्पॉट देख करके व्हाइट बोर्ड पे मैं सॉल्व कर सकता हूँ या ऑन स्पॉट उसका जवाब दे सकता हूँ। सो गाइज उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट में भी जा करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी या वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा या कौन सा पार्ट आपको बुरा लगा। जैसा भी है सीखते रहें और हमें भी सिखाते रहें कि हम आपको सबसे अच्छा कैसे सिखाएं। So guys see you in the next video और in live session. Till then bye bye.